हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है। सत्यनारायण भगवान मन वांछित फल प्रदान करते हैं। सभी मनोकामनाएं, सभी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं जो व्यक्ति सत्यनारायण भगवान की पूजा करते हैं। सुबह उठते ही सर्वप्रथम स्नान करें, उसके बाद में सूर्य देव को अर्घ देना चाहिए। भगवान की पूजा के बाद में गौ माता की पूजा करनी चाहिए। गौ माता की पूजा करने से सभी देवताओं की पूजा का फल प्राप्त हो जाता है। शास्त्रों में कहा गया है कि जो व्यक्ति गौ माता का पूजन करते हैं, जीवन की आ रही सारी समस्याएं, सारे दुख दूर हो जाते हैं। कार्तिक मास हो, माघ मास हो, इन महीनों में दीपदान का, गौ माता की पूजा का विशेष महत्व है। जो व्यक्ति मंदिर में दीपदान करते हैं उनके जीवन में उजाला आता है। उसी प्रकार से जो व्यक्ति गौ माता का पूजन करते हैं उनकी आ रही सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। धन प्राप्ति के लिए अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो आपको गौ माता का पूजन जरूर करना चाहिए। प्रत्येक अमावस्या को, प्रत्येक पूर्णमासी को, एकादशी के दिन गौ माता को आप जरूर घर पर बुलाएं और घर पर ना आए तो आप गौशाला जा सकते हैं। काफ़ी सारे घरों में ऐसा होता है कि गौ माता सुबह सुबह आ जाती है तो आपको उनको बिना मीठा खिलाए नहीं जाना चाहिए। जिस प्रकार से गौ माता की पूजा का महत्व है, शास्त्रों में उसी प्रकार से तुलसी माता की पूजा का भी विशेष महत्व है। जिस घर में, जिस आंगन में तुलसी का पौधा होता है वहाँ पर साक्षात माता लक्ष्मी का वास होता है। पूर्णमासी वाले दिन, एकादशी के दिन तुलसी के पत्ते भगवान सालग्राम जी को अर्पण करने चाहिए। इससे हमारी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। मंदिर में तुलसी का पौधा लगाना चाहिए, घर में तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। जो व्यक्ति इस दिन अपनी मनोकामना बोल करके तुलसी के गमले में चावल डाल देता है उसकी मनोकामना पूरी हो जाती है। पूर्णमासी वाले दिन तुलसी पूजन का विशेष महत्व है। तुलसी माता के सामने स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं। उसके बाद में आप तुलसी माता की परिक्रमा करें। तुलसी माता को आप स्नान कराएं यानी जल दें। इस प्रकार से किए गए प्रत्येक कार्य का विशेष महत्व होता है और हर प्रकार की मनोकामना, इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। भगवान के सामने तुलसी के पत्र चढ़ाते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। जो व्यक्ति भगवान को तुलसी पत्र अर्पण करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करता है उसके सभी पाप दूर हो जाते हैं, कुंडली में अच्छे योग बन जाते हैं, हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। उसी प्रकार से गौ माता की पूजन का भी महत्व है। पूर्णमासी वाले दिन रोटी, गुड़, हरी घास, साथ ही तिल, यह चीज़ें गौ माता को जरूर खिला करके आएँ और रोटी पर थोड़ा सा हल्दी का टीका भी लगाएं।
गौ माता के मस्तक पर टीका लगाएं, उसके बाद में गौ माता को ये चीज़ें खिलाएं, उसके बाद में गौ माता की परिक्रमा करनी चाहिए। ऐसा करने से कामधेनु माता का आशीर्वाद प्राप्त होता है और हर प्रकार के मनोरथ पूरे हो जाते हैं। बड़ी पूर्णमासी है, बहुत ही अच्छे योग हैं, तो आप गौ माता का पूजन, तुलसी माता का पूजन, दीपदान, भगवान विष्णु का पूजन, ये पूजाएं जरूर करें। फिर देखना कितनी जल्दी चमत्कार होता है और आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट जानकारी के लिए नेक्स्ट video में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी के बटन को दबाएं हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। जय।